Class tenth science chapter one में एक बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन है कि कोई पदार्थ है X और उस पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी के लिए होता है। आपको उस पदार्थ का नाम और उसका सूत्र लिखना है और उस पदार्थ X की जल से क्रिया भी बताना है। चलिए देखते हैं। किसी पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी के लिए होता है। सपोज ये आपका पदार्थ X है और इसके विलयन का उपयोग किसमें हो रहा है? सफेदी के लिए। अब विलयन के विलयन का उपयोग सफेदी में हो रहा है तो इसको पानी में मिलाना ही पड़ेगा। तो इसको हम पानी के अंदर मिला देते हैं तो वो विलयन बन जाएगा। ये आपका हो गया विलेय और पानी हो गया विलायक, तो बन जाएगा विलयन। मैं आपको थोड़ा सा सिलसिलेवार समझा रहा हूं, अदरवाइज बहुत आसान है ये। तो चलिए हम क्या कर रहे हैं, ये आपका सपोज हम थोड़ी देर के लिए मानते हैं कि कैल्शियम ऑक्साइड हमने लिया और कैल्शियम ऑक्साइड हमें पता है कि जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो बिना बुझा चूना है और बिना बुझे चूने को हमने लिया और हमने क्या किया, उसको विलायक के रूप में लिया है, ठीक है। और विलेय के रूप में हमारे पास कौन है? पानी है। अब हम इसको इसमें मिला देते हैं। मिलाने से क्या होता है, देखिए आप, ये पानी में आपने इसको मिलाया तो धीरे धीरे क्या होता है, ये आपका इस तरीके से पानी हो जाता है, मतलब ये चूने का पानी बन जाता है। तो ये विलायक CaO और विलेय में मिलाया आपने, मतलब पानी में इसको मिलाया, CaO को पानी में मिलाया और पानी में मिलाने के बाद में ये आपका विलयन तैयार हो गया CaOH twice, है ना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको हम बुझा हुआ चूना कहते हैं। पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी के लिए होता है। तो ये पदार्थ सपोज मान लीजिए, अगर मान लीजिए ये पदार्थ है तो ये इसका विलयन तैयार हो गया, इस पदार्थ का विलयन तैयार हो गया और CaOH twice इसका उपयोग तो सफेदी में होता है। ये आपका है बुझा हुआ चूना और इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं, देखिए इसका उपयोग, अब ये विलयन बन गया ना CaOH twice, ये विलायक CaO और ये विलय H2O, विलायक और विलय मिलकर क्या बना रहे हैं, विलयन बना रहे हैं। उसने ही कहा किसी पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी के रूप में हो रहा है। चलिए सफेदी के लिए हो रहा है, तो चलिए अब ये आपका विलयन रेडी है। अब हम इसको क्या कर रहे हैं, देखिए ये आपने बाल्टी भरी है CaOH twice यहां ले लिया और इससे आपने कर दी पुताई शुरू। तो अब जब आप ये पुताई शुरू कर देते हैं तो क्या देखा आपने, आपने देखा कि अगर आप इसको 2-3 दिन के लिए, मतलब ये आप CaOH twice से पुताई कर दी आपने और आप इसको 2-3 दिन के लिए रख देते हैं, है ना, पुताई करने के बाद 2-3 दिन तक छोड़ देते हैं, 2 दिन एक दिन में हम देखते हैं कि ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ये वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करके दीवारों पर कैल्शियम कार्बोनेट की एक पतली परत बना लेता है।
और दीवारें चमकदार हो जाती है। कैल्शियम कार्बोनेट संगमरमर का भी सूत्र है। तो दीवारें क्या हो जाती है? चमकदार हो जाती है। मतलब अगर आपने ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कोई एक बाल्टी भर आपने इसका विलयन लिया या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का विलयन लेकर आपने पुताई की और दो तीन दिन बाद आप दीवारों पर देखते हैं तो सफ़ेदी की चमक आ जाती है। वो सफ़ेदी की चमक है कैल्शियम कार्बोनेट की। और वो कैल्शियम कार्बोनेट कैसे बना कि ये जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का विलयन था, इस विलयन ने वायु के CO2 के साथ क्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट बनाया, जो कि बड़ा ही चमकदार होता है। तो इस तरीके से दीवारों पर क्या आ जाती है? सफेदी आ जाती है, चमक आ जाती है। अब सवाल वहां से लेकर यहां तक चलेगा। देखिए कैसे कि ये प्रश्न ये उठाया गया, इस पदार्थ X का नाम और उसका सूत्र, तो ये पदार्थ X और ये उसका नाम कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हम कहेंगे कैल्शियम ऑक्साइड को हम क्या कहते हैं? बिना बुझा चूना। और क्या हुआ, पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी में, सफेदी के लिए होता है, तो ये पदार्थ X calcium oxide बिना बुझा चूना और इसका ये विलयन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना, और इसका उपयोग हुआ सफेदी के लिए। तो ये ये मैंने आपको अतिरिक्त रूप से थोड़ी जानकारी इसमें दे दी है। तो जो मूल रूप से बात हमारे सामने आई वो क्या है कि जो X है उसका नाम है कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा चूना। ये पहले प्रश्न का उत्तर हो गया, X का नाम और सूत्र। तो ये कैल्शियम ऑक्साइड CaO बिना बुझा चूना। अब इसकी जल से क्रिया, तो जल से क्रिया के बाद तो ये बना है CaOH twice. तो CaO की जल से क्रिया पर क्या हुआ, CaO की जल से क्रिया हुई, CaO solid रूप में है, जल लिक्विड रूप में है, और ये CaOH twice ये जलीय विलयन हमारा तैयार हो गया। और इस विलयन का उपयोग, X के विलयन का उपयोग सफेदी के लिए होता है, तो इस विलयन का उपयोग हुआ है सफेदी के लिए। देखिए बाल्टी भर के लिया और पुताई करना शुरू, और बाद में दो तीन दिन बाद इसने क्या किया कि दो तीन दिन में धीरे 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 एक मंद अभिक्रिया द्वारा वायु की कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया हुई और कैल्शियम कार्बोनेट बना, और जिसकी ये सफेदी और चमक जो है हमें दीवारों पर दिखाई देती है। तो ये हमारा दूसरे प्रश्न का भी उत्तर हुआ कि इस पदार्थ X की जल से क्रिया, तो देखिए ये X है, X कौन है? कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा चूना, जो आपने सॉलिड रूप में इसके अंदर डाला था, और आपने उसकी क्रिया कराई जल से, और उसके बाद में ये बना बुझा हुआ चूना जिसको हम कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना। तो पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी के लिए होता है, तो ये विलयन है, इसका उपयोग यहाँ काई के लिए किया गया, सफेदी के लिए किया गया। तो X का विलयन है, इसलिए X का नाम हुआ कैल्शियम ऑक्साइड, और इसकी जब जल से क्रिया करवाते हैं देखिए तो ये विलयन बना और इसके विलयन का उपयोग सफेदी के लिए हुआ, और इस विलयन का नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये दोनों प्रश्नों के उत्तर हम समझ सकते हैं। धन्यवाद।